42 दिगरी टेंपरेटर की धर्मी इस सब के बीच में खुले में बैठे हुए आप सबी दोस्तों चिलचिलाती धूप में ग्रिह मंत्री अमेसा का जनता को समोधित करता यह वीडियो वा सोशल मीडिया सुर्खियों में छाया हुआ है दरसल रविवार को महाराश में ग्रिह मंत्री अमेसा की जनसभा में 11 लोगों की मौद का मामला सामने आया है अब ग्रिह मंत्री अमिसा की इचन सबा से जुड़ा वीडियो सेयर कर तमालोग बीजेपी और ग्रिह मंत्री अमिसा पर अस्वेदन सेल्टा के आरोप लगा रहे हैं जहां तक नजर न पहुंच चपाए इतना बड़ा मैदान बीच में एक रोड रोड के बाद दूसरा मैदान और एच चिल चिलाती 42 तिगरी टेंपरेचर की धर्मी इस सब के बीच में खूले में बैठे हुए आप सभी सदस्य आप सभी सन्मान जोग व्यक्ति माताई आपकी जानकारिक रता दें ग्रिह मंत्री अमिसा की रैली में प्यास के वज़ा से दम तोडने वाले 11 लोगों को में स्क्रीन मेडिया में कोई खबर नहीं मिली ऐसे में लोग बीजेपी और ग्रिमंत्री अमिसा पर स्वाल उठाने के साथ ही मीडिया की भूम कर प्रभी प्रस्ण चिन लगा रहे हैं हलाकि दोस्तों ग्रिमंत्री अमिसा अपने भासन के दोरान चिलचलाती धूप में बैठे बीजेपी समर्थों का होचला बढ़ाते और प्रसंसा करते भी ना जाराये लिकिन 11 लोगों की मौत पर ना बीजेपी की तरप से कोई बयान सामने आया और ना ही मीडिया में से जुड़ी खबर चलाई गई ग्रिमंतरी की जनसबा में हुई 11 लोगों की मौतों को दरकरार करने वाले मीडिया पर सवाल उठाते हुई रोसन राज ने कहा अगर भी पच्छी की रैली में एक भी जान चली जाती तो बीजेपी वले नर्क मचा देते और मीडिया 24 घंटे सी को कवर करता अब इस साह की रैली में 11 लोग मर गए और मीडिया में कवरेची नहीं है